Hello guys, क्याल आपका? I hope आप लोग अच्छे हो बहुत ही कमाल कहोंगें तो पिछले डेर दो अपतों से मैं regular videos upload नहीं कर पा रहा था गाइस क्योंकि बहुत सारे event आ गया था बट क्योंकि अब सारे events end हो चुके हैं तो मैं उमीद करता हूँ कि आप से regular videos upload होगी plus reptile event अभी चल रहा है और मुझे उमीद है कि आप मैं से 70-80% लोगों ने already complete कर लिया होगा but just in case अगर आप मैं से किसी ने complete नहीं किया तो मैं जल्दी से एक बार explain कर देता हूँ तो आपको सबसे बिले क्या करना है कि quest mode के अंदर जाना है और यहां पर आने के बाद और आपको one day के quest करना है जैसे यहां मैं टावर नवर फाइब के अंदर देख सकता हूँ यहां यहां one day का quest कीजिए और आपको मिलेंगे 18 eyes आप किसी भी टावर के quest को complete कर सकते हैं आपको ice मिलेंगे बट अगर one day की करेंगे तो अच्छा रहेगा आपके लिए क्योंकि one hour, four hours और eight hour के quest होता है ना उनके अंदर ice मिलने के chances बहुत जादा कम होता है I think five to ten percent chance होता है तो मैं आपको recommend नहीं करूंगा one hour या four hours और eight hour के quest करने के लिए हाला कि मैं खोद one hour के quest कर रहा हूँ क्योंकि मुझे souls चाहिए और एक दिन में मुझे 30 to 40 eyes मिल जाता है one hour के quest करने से और आप इस event को बस एक ही बार खेल सकते हैं तो माली जी आपने ice collect कर लिए जितना कहा गया है जैसे कि आप यहां देख सकते हैं कि मुझे collect करने के लिए कहा गया है 175 क्योंकि मेरा भी fusion 4 या 5 है अगर आपका भी fusion 1 या 2 होगा तो आपको साथ 125 या 150 के आसपास collect करना पड़ेगा तो माली जी आपने ice collect कर लिए तो उसके बाद आपको क्या करना है आपको simply home page पे जाना है और जब आप home page पे आईए गा तो यहां पे tower और जो sonya bullet का challenge आये हुआ है इसके middle में reptile event आएगा और boss reptile इतना ज़्यादा hard नहीं होता आप easily उसको मार देंगे तो बस guys यही था reptile event अब हम लोग बात कर लेते केसी cage की combat cup केसी cage की तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग जाएंगे collection के अंदर और सीधे जाएंगे end में तो यहाँ पे केसी cage आ चुपी है तो केसी cage का passive क्या बोलता है on tag in combat cup केसी cage brands an active opponent as an outsider for 20 seconds any attack against the outsider is unblockable with 50% chance when an outsider tries to tag out केसी cage drones deal 30% damage to their current health the drones doesn't deal damage to bosses all combat cup characters on the team are immune to cripple तो कभी अच्छा पैसे ले गाईज बट सबसे ज्यादा इप्रेसी बात यह है कि combat cup team केसी cage के जरीए immune to cripple हो जाएगी और आपको तो पता ही है कि cripple immune होने से बहुत सारे advantage मिलता है जैसे कि आप mk11 scorpion को काउंटर कर सकते हैं classic lookang को काउंटर कर सकते हैं iron black को काउंटर कर सकते हैं और भी बहुत सारे characters लेगाई जिनको आप केसी cage के थुरूं काउंटर कर सकते हैं तो overall देना जाए तो यह बहुत ही अच्छी character है और इसका पैसे भी काफी जादा अच्छा है बट वही बात है कि जो भी free-to-play players है मेरी तरह वो इस character को यूज नहीं कर पाएंगा क्यूंकि सुरूं के तीन-चार महीं ने तो केसी cage money के थुरूं आएगी और जब तीन-चार महीं ने बाद इसे सोल स्पेक में डाला जाएगा तो उस समय भी बहुत ही कम chances होगे plus काफी ज्यादा limited होगी केसी cage तो इसलिए इसमें इतना ज्यादा excited नहीं हूँ केसी cage को लेकर और एक कापी अची बात है केसी cage के special one और special two में कोई खास ability दी नहीं गई है जैसे की रिपल हो गया या पावर ड्रेन हो गया आप पता नहीं डेवलोपर्स ने ऐसा क्यों किया मतलब at least वह पावर ड्रेन या की रिपल को तो आड़ करी सकते थे पर उन्होंने कोई भी special ability आड़ नहीं किया तो गैस आप मुझे comment section में बताइए कि आप combat कप केसी cage के लिए एक्साइटेड है या नहीं है और जुनको भी upcoming challenge character के बारे में जानना है तो upcoming challenge character combat कप जो नहीं के message मैंने delete कर दिया नहीं तो मैं आपको दिखा देता हूँ message तो ठीक है आज की वीडियो को तब यहीं paint करते हैं और कुछ बताने के लिए हैं मेरे पास अभी तो आज की वीडियो को यहीं paint करते हैं और फिर आपसे मिलता है next video में